Hello future officers, welcome to MP Exams Wallah. Welcome again to the series of world tour. हमारी जो जबरदस्त वाली वर्ल्ड टूर की सीरीज चल रही है और आप सारे के सारे बच्चे काफी ज्यादा एंजॉय भी कर रहे हैं, इसीलिए मैं आज और डेप्थ में world map के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। पहले आप ये देखिए कि हम लोगों ने पिछले एपिसोड्स में क्या-क्या पढ़ा है। तो गाइस देख लीजिए हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है। We talked about the general introduction to Asia, फिर मैंने उसके बारे में काफी ज्यादा डिटेल में बताया था कि एशिया काय काय से या कौन-कौन सी लोकेशन से बाउंड्री करता है। तो यहां पर देख सकते हैं Pacific Ocean, Indian Ocean and Arctic Ocean. फिर मैंने लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स बताई। फिर मैंने आपको हर रीजन के बारे में बताया कि भाई ये जो ईस्ट एशिया है इसमें कौन सी कंट्रीज आती हैं, और मुझे लगता है सारे बच्चों ने मार्क भी करा है, राइट। आप देखेंगे कि नॉर्थ एशिया में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं, फिर आप देखेंगे सेंट्रल एशिया में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। ये सारी की सारी चीजें लाइक साउथ सेंट्रल एशिया में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं, साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन में जो आसियान वाला रीजन है यहां पर आप देखेंगे association of South East Asian region वाला, यहां पर कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं ये भी हम लोगों ने डिस्कस करा। फिर इसके बाद आप देखे होंगे साउथ वेस्ट एशिया में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं। फिर इसके अलावा हम लोगों ने इनको काफी ज्यादा डिटेल में पढ़ा, राइट। इसके अलावा हम लोगों ने बात करी थी boundaries of Asia and Africa, तो एशिया और अफ्रीका में कौन-कौन सा रीजन है यहाँ पर ये बाउंड्री क्रिएट कर रहा है। नॉर्थ एशिया देखा, ईस्टर्न एशिया देखा। फिर मैंने आपको चाइना के बारे में भी काफी अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करा था इसके बारे में। फिर मैंने mapping भी बताई, सेंट्रल एशिया हम लोगों ने पढ़ा था। उसके अलावा हम लोगों ने डिस्कस करा था काफी सारा region like South West Asia वाला। फिर हमने इन कंट्रीज के बारे में भी पढ़ा था। फिर कुछ क्वेश्चंस देखे थे, हर बार जो भी न्यूज में रहते हैं उन क्वेश्चंस को भी मैं आपके समक्ष लेकर आता हूं। फिर ये सब हम लोगों ने पढ़ने के बाद अब आज की क्लास में हम लोग क्या बात करने वाले हैं, today we are going to talk about Asia and Europe की बाउंड्री, राइट। अब सबसे पहले आप ध्यान दीजिए, आप मैप देखिए world map को, और world map में आप देखिए कि एशिया और यूरोप की जो बाउंड्री है वो कौन-कौन सी कंट्रीज से लगती है, राइट। तो यहां पर अगर आप देखते हैं जो world map है, एशिया और यूरोप वाला क्षेत्र है, राइट, यहां पर सबसे पहले जो बाउंड्री देखने को मिलती है इस जगह पर यूराल माउंटेन है, राइट। यूराल माउंटेन कहां पर है, तो बच्चों आप लोग देखेंगे यूराल माउंटेन रसिया वाला रीजन है, रसिया वाला रीजन है, right. Ural mountain is located near by this Russia. अब रसिया का काफी सारा पोर्शन जो है एशिया में आता है और काफी सारा पोर्शन जो है वो आपका यूरोप में आता है। फिर आप देखेंगे कैस्पियन सी वाला रीजन, राइट। तो मैंने कैस्पियन सी के बारे में भी बताया था और आसपास की कंट्रीज हैं कैस्पियन सी के सराउंडिंग में, जैसे जॉर्जिया हो गया, रसिया हो गया, राइट, देन रोमानिया हो गया, ऐसे करके काफी सारी कंट्रीज हैं। तो कैस्पियन सी वाला रीजन है, ये भी एशिया और यूरोप के बीच में क्या बनाता है, बाउंड्री बनाता है। तो याद रखना है कैस्पियन सी, कैस्पियन सी, राइट। तो इसको आपको याद रखना है। अभी आने वाली क्लास में मैं आप लोगों को इवन ये भी डिस्कस करके बताऊंगा कि ये जो कैस्पियन सी है, ये जो कैस्पियन सी है कौन-कौन सी कंट्रीज से बॉर्डर क्रिएट करती है, कौन-कौन सी कंट्रीज से ये बॉर्डर क्रिएट करती है। फिर आप देखेंगे कॉकेसस वाला माउंटेन्स वाला रीजन है, ये भी टच करता है, और ब्लैक सी वाला रीजन जो है, ये जो ब्लैक सी वाला रीजन हो गया, यहाँ पे कॉकेसस माउंटेन हो गया। आप कहेंगे कि सर कैसे, देखिए अब आप देखेंगे थोड़ा सा और डेप्थ में जाता हूं, जो यूरोप और एशिया है ये दो अपने आप में अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स हैं, राइट, दो कॉन्टिनेंट्स हैं, लेकिन आप देखेंगे कि इसको यूरेशिया कहा जाता है, यूरेशिया, राइट। और यूरेशिया की क्या खास बात है, यूरोप प्लस एशिया, राइट, मतलब यहां पर देख रहे हैं ये माँ बाप दोनों एक साथ मिले हुए हैं, यूरेशिया, यूरोप प्लस एशिया। और यहां पर अगर आप मैप को भी देखते हैं तो ये यूरेशिया वाला रीजन आपको देखने को मिलता है। अब हम लोग थोड़ा सा डेप्थ में आज ये समझेंगे कि यूरोप और एशिया का कौन सा हिस्सा है जो एक दूसरे से टच करता है, बिल्कुल मतलब ऐसे टच कर रहा है, राइट। अब देखिए यहां पर अगर हम देखें, ये पूरा का पूरा जीपीएस वाला मैप में लेकर आया हूं आपके लिए, तो इस जीपीएस वाले मैप में भी अगर आप जाके देखते हैं तो रसिया है सबसे पहले, राइट। और रसिया जो है क्या करता है जी, सैडल करता है, सैडल करता है, स्ट्रैडल करता है बिटवीन द टू कॉन्टिनेंट। जैसे कि आप देख रहे हैं ये रसिया ऊपर वाला रीजन हो गया। अब यहां पर जो यूराल माउंटेन है ना, ये जो यूराल माउंटेन है ये लिखा भी हुआ है, it creates boundary, right, right, it creates boundary, ये आपको याद रखना चाहिए। अब यूराल तो क्या कर रहा है, रसिया को ही दो पार्ट में बांट रहा है, जिसका एक पोर्शन कहां पर देखने को मिल रहा है यूरोप में, और एक पोर्शन देखने को मिल रहा है एशिया में, राइट। ये आपको याद हो गया, ये आपको याद रखना है। ये बार बार जो मैं बता रहा हूं ना, तुम लोगों को लग रहा होगा सर बार बार बता रहे हैं, लेकिन कई बच्चे भूल जाते हैं। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कौन कौन सी कंट्रीज है एशिया की जो कि यूरोप और एशिया से बॉर्डर करती हैं, टच करती हैं। तो पहली तो रसिया हो गई, ये तो आप नहीं भूलेंगे, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ एशिया वाला रीजन है। अब हम नेक्स्ट कंट्री की बात करते हैं, तो नेक्स्ट कंट्री जो आपको देखने को मिल रही है वो है कजाकिस्तान। कौन सा है जी? Kazakhstan, Kazakh, K Z A K S T H A N, Kazakhstan, right. तो ये जो सेंट्रल एशियन वाली कंट्री है कजाकिस्तान, अब ये जो है ये भी एक बॉर्डर क्रिएट करती है, और यहां पर बॉर्डर के रूप में क्या मौजूद है, तो कॉकेसस माउंटेन। सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कौन सा माउंटेन है, कॉकेसस माउंटेन। कौन सा माउंटेन है, कॉकेसस माउंटेन। तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कौन से mountain, C A U C A U double S mountain, right, Caucasus mountain, ये आपको याद रखना है। तो कॉकेसस माउंटेन जो है यहां पर आप देखेंगे वो भी एक बाउंड्री क्रिएट कर रहा है एशिया और यूरोप के बीच में, राइट, ये आप देख पा रहे हैं। फिर आप थोड़ा सा नीचे जाइए, थोड़ा सा जब आप नीचे जाएंगे ना तो जॉर्जिया करके एक कंट्री है, क्या है, G E O R G I A. तो ये जॉर्जिया करके कंट्री है ना, ये भी बाउंड्री क्रिएट कर रहा है यूरोप और एशिया के बीच में, ये भी सैडल्ड क्रिएट कर रहा है, या हम बोल सकते हैं स्ट्रैडल क्रिएट कर रहा है किन किन के बीच में जी, याद रखना है आपको यूरोप और एशिया के बीच में। तो ये आपको तीसरी कंट्री देखने को मिल गई। फिर आप देखेंगे नीचे जाएंगे तो आपको भाईजान मिलेंगे, भाईजान कहेंगे कि हाँ भाईजान, वो आपसे बोल रहे हैं हाई बहन जी, ठीक है, ऐसे करके बोलेगा भाईजान। तो भाईजान जो है ना, यहाँ पर भाईजान भी बैठे हुए हैं और भाईजान भी बोलते हैं, कहते हैं कि मैं भी तो बाउंड्री क्रिएट कर रहा हूं। तो अजरबैजान का या अजरबैजान का काफी सारा हिस्सा आपको यूरोप में देखने को मिलेगा और काफी सारा हिस्सा आपको रसिया नहीं एशिया में देखने को मिलेगा, रसिया धोखे से बोल दिया, एशिया में देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। तो यहां पर अजरबैजान हो गई चौथी कंट्री जो कि क्या कर रही है जी, बाउंड्री क्रिएट कर रही है, कर रही है कि नहीं कर रही है? देखो ध्यान से देखो, जूम करके देखो, जूम करके देखो, तुम लोग अपनी एटलस में भी देखो, तो ये भी जो है बाउंड्री क्रिएट करता है, अजरबैजान करके रीजन है। और फिर हम थोड़ा सा नीचे और चले आते हैं तो वो आपको देखने को मिलेगा सबसे नीचे टर्की, कौन सी ये टर्की, टर के ई वाई। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि ब्लैक सी, मैं वैसे कल की क्लास में ये बताने वाला हूं, ये बताइए अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में कि जो ब्लैक सी है, ब्लैक सी कौन कौन सी कंट्री से बाउंड्री क्रिएट करती है। इवन जो आपकी यहां पर कौन सी कंट्री, वो कौन सी आ, ये है कैस्पियन सी, राइट, ये भी किस किस कंट्री से बाउंड्री क्रिएट करती है, मतलब ये आप लोग प्लीज कमेंट बॉक्स बताइए। मैं चाहता हूं कि आप सारे के सारे बच्चे अगर सुन रहे हो ना, मुझे ये भी मालूम है कि आप लोगों को कुछ कुछ ट्रिक्स मालूम है, उसके थ्रू भी आप लोग याद करके रखे हुए हो, लेकिन मैं यही कहूंगा कि आप लोग प्लीज कमेंट करके बताइए जिससे हमें पता चले कि हाँ आप लोग पढ़ रहे हैं और आप सुन भी रहे हैं। क्लियर है? चलिए, ये मैंने पांच कंट्री के बारे में बताया जो कर क्या रही है जी, बाउंड्री क्रिएट कर रही है किस किस के बीच में, यूरोप और एशिया के बीच में। और यूरोप और एशिया दोनों के दोनों जो है अलग अलग महाद्वीप हैं, राइट, अलग अलग महाद्वीप हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में कौन कौन कंट्रीज, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है mppsc में या किसी पर्टिकुलर एग्जाम में, that is कौन कौन सी कंट्रीज, तो रसिया, फिर मेरे साथ बोलेंगे कजाकिस्तान, फिर मेरे साथ बोलो आप लोग टर्की, फिर मेरे साथ बोलो जॉर्जिया, फिर आप बोलिए मेरे साथ एक भाईजान जो हमारे रह गए और मैं भी आपका भाईजान हूं, तो यहां पर आप देखेंगे अजरबैजान, ठीक है, अजरबैजान। तो ये हो गई पांच कंट्रीज गाइस। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि एशिया और ओशियानिया की भी एक बाउंड्री है। आप कहेंगे कि सर ये ओशियानिया कौन सा वाला रीजन है, तो अगर आप एशिया को देखते हैं, ये जो रीजन है एशिया हो गया, राइट, यहां पर अगर आप देखेंगे ये जो पर्टिकुलर लोकेशन है, तो ये जो पूरा का पूरा रीजन है ना, ये ओशियानिया के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? Oceania, O C E A N I A. और ओशियानिया के बारे में भी मैं बताऊंगा, डोंट वरी, लेकिन अभी आप ये समझो कि इसका मेजर कौन कौन सा पोर्शन है ओशियानिया का। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा पॉलिनेशिया, पॉलिनेशिया। फिर इसके बाद आपको देखने को मिलेगा माइक्रोनेशिया, माइक्रोनीसिया, राइट, माइक्रोनीसिया। फिर आप देखेंगे मेलानीसिया। सब लोग आप लोग देखिए अपनी एटलस में, प्लीज खोलो ना एटलस, तुम लोग तुम मेरी वीडियो देखते रहते हो, ये नहीं कि मैप देखो, मैप की तरफ देखो जरा, मेरी तरफ क्या देख रहे हो, मैप की तरफ भी देखो एक बार, ठीक है, चलो मेरी तरफ भी देखो, मैप की तरफ भी देखो। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मेलानीसिया भी है, माइक्रोनीसिया भी है, पॉलिनेशिया भी है, फिर आप देखेंगे नीचे ऑस्ट्रेलेशिया भी है, ऑस्ट्रेलेशिया। तो ये जो कंट्रीज है ना, ये अपने आप में एक नीचे दूसरा एक अलग रीजन है, अलग एक टेक्टोनिक प्लेट वाला रीजन है, लेकिन ये जो है ये अलग है किससे जी, एशिया वाले रीजन से। तो यहाँ पर कौन-कौन सी कंट्रीज है या कौन-कौन सा रीजन है जो बाउंड्री क्रिएट कर रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड है, these are the part of the Oceania, जैसा कि आपने इस मैप में देखा है कि जो ऑस्ट्रेलिया हो गया ये है and this one is New Zealand, और ये दोनों के दोनों जो हैं किसके जी पार्ट है, तो ये मैंने आपको बताया both of them are the part of Oceania region continent and are on separate tectonic plates to Asia. ये भी आपको दिख रहा है, मैं इसलिए अलग हो जाता हूं ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो पाए, right. Then border between the Asia and the region of Oceania is placed somewhere in the Malay archipelago. आप कहेंगे कि सर ये आर्किपेलागो क्या होता है, ये जो वर्ड है ना आर्किपेलागो, आर्किपेलागो ये क्या होता है, तो archipelago is nothing but the group of island, group of islands, right, group of island. और सबसे ज्यादा ग्रुप ऑफ आइलैंड आपको माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया ये तो हो ही गया, इसके अलावा साउथ ईस्ट एशियन रीजन में भी देखने को मिल जाता है। तो ये भी हमें क्लियरली पता होना चाहिए कि भाई आर्किपेलागो क्या है, तो ग्रुप ऑफ आइलैंड। अब यहां पर आप देखते हैं कि जो मलय आर्किपेलागो वाला रीजन है ये बॉर्डर क्रिएट करता है किस किस के बीच में, एशिया और आपके ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में या ओशियानिया वाले रीजन में, राइट, ये आपको याद रखना है। अब आप कहेंगे कि सर ये जो, अ, मॉल्यूकस है, मतलब मलय वाला रीजन ये कहां पर है, तो ये इसी रीजन में देखने को मिल रहा है। फिर आप देखेंगे एक और आइलैंड है, ये जो रीजन है ना, यहां पर आप देखेंगे Moluccas, M O L U double C A S. अब ये जो मॉल्यूकास वाला रीजन है, ये जो मॉल्यूकास करके लोकेशन है, लिखा भी हुआ है, मॉल्यूकास आइलैंड वाला लोकेशन है जो कि इंडोनेशिया का पार्ट है। It is even considered to lie on the border of Southeast Asia, मतलब it is the border. अगर आप इसके इस साइड आओगे ना तो ये पूरा रीजन जो है ओशियानिया के अंतर्गत आ जाएगा, राइट। इवन ये जो पपुआ न्यू गिनी है, नाम क्या है, Papua New Guinea, Papua New Guinea, सब लोग मेरे साथ नाम कितना फनी है ना, पपुआ न्यू गिनी, राइट। तो पपुआ न्यू गिनी जो है ये भी आप देखेंगे ये हमारे इंडिया के अंतर, वो सॉरी, अ, एशिया के अंतर्गत नहीं आता है। ये भी एक बाउंड्री क्रिएट कर रहा है किस किस के बीच में, एक एशिया और इस तरफ में आप देखेंगे ओशियानिया वाले रीजन में। जिस तरह से बता रहा हूं ना, आप इस लोकेशन को समझा करो। ये वाला रीजन जो मैं बता रहा हूं, ये वाला एशिया वाला रीजन हो गया और ये वाला रीजन हो गया ओशियानिया वाला रीजन, राइट, ऑस्ट्रेलिया तरफ वाला रीजन। देखो मैं गिर के बता दिया, ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन, एक डांस की स्टेप भी हो गई, क्लियर, रोबोट बन गए, क्लियर, <laughs> ठीक है। तो ये आपको समझना होगा, ये मैंने आपको बता दिया मोलुकास वाला रीजन, राइट। तो ये जो है बॉर्डर क्रिएट कर रहा है, एक ये पॉइंट आपके लिए क्लियर हो गया है, राइट।
अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, moving on to the next slide guys. तो एशिया और नॉर्थ अमेरिका के बीच में भी बाउंड्री क्रिएट हो रही है। अगर आप world map देखेंगे, जैसे आपके सामने ये world map है, राइट, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हम लोगों ने देखो एक एक करके लोकेशंस देखा। अगर आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोस भी देखे तो मैंने हर वीडियो में आप लोगों को बताया है कि कौन सा रीजन है, कहाँ कहाँ वाला रीजन है जो बाउंड्री क्रिएट करता है। जिसमें से पहला वाला जो रीजन अपन ने बात करा था, right, we have talked about like area जो नॉर्दर्न वाला पोर्शन है, यहाँ पे अलग-अलग ओशन से सराउंडिंग के बारे में बात कर रहा था। अब इसमें से एक लोकेशन है, जैसे कि अगर आप world map देखते हैं तो ये जो रीजन हो गया, ये हो गया America, United States of America, right, ये आप देख पा रहे हैं यूएसए वाला रीजन हो गया। तो ये भी क्या कर रहा है, ये भी बॉर्डर क्रिएट कर रहा है। मतलब यहाँ पर एक ओशन है, जैसे आर्कटिक ओशन हो गई, पैसिफिक ओशन हो गई, अब यहाँ पर भी बाउंड्री है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको जूम करेंगे, ये इस लोकेशन को। सारे के सारे बच्चे एटलस को ध्यान से देखिए। अभी मैं क्या करने वाला हूं, इस पर्टिकुलर लोकेशन को जूम करने वाला हूं। क्या करने वाला हूं, जूम करने वाला हूं। अब जूम करेंगे और जूम करके देखेंगे, जूम से याद भी करेंगे कि भाई कौन कौन सी लोकेशन यहां पर मौजूद है। तो देखिए आप, आप लोग कि यहां पर एक लोकेशन पे एक तरफ में आपको यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, राइट। अब ये जो यूएसए वाला रीजन है ये अमेरिकन कॉन्टिनेंट हो गया, कनाडा और अमेरिका का अलास्का वाला रीजन देखो आप लोग याद करो, अलास्का वाला रीजन जो कनाडा के भी ऊपर वाला रीजन है, कनाडा के ऊपर वाला region, right, Alaska region, right, जिसको अमेरिका ने रसिया से खरीदा था, ठीक है, और वहां पे काफी ज्यादा सेल गैस के रिजर्व्स भी हैं अभी फिलहाल में। लेकिन अगर हम बात करें अलास्का वाला रीजन हो गया तो वो अमेरिका में आता है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के तहत। फिर हम अगर हम देखें यूएसए तो एक अलग पोर्शन हो ही गया, इसके अलावा अगर अपन देखें रसिया की बात करें, R U double S I A, तो रसिया का वाला जो पोर्शन है ये हमारे एशिया में आ जाता है, राइट। अब आप कहेंगे कि सर आप वही चीज बार बार रिपीट कर रहे हो, लेकिन आप सुनो, ध्यान से सुनो, मेरी बात को फिर से सुनो। यहां पर अगर आप जूम करते हो बच्चों, यहां पर अगर आप जूम करते हो तो यहां पर अलग-अलग आइलैंड हैं, जिनमें से एक का नाम है D I O M E D E island, right. अब जो बिग डियोमीड आइलैंड है, क्या नाम है, big Diomede island, big Diomede island जो है वो आपको देखने को मिलेगा रसिया की तरफ। और अगर हम बात करें little Diomede island, little Diomede island, right, ये आपको देखने को मिलेगा किसकी तरफ, किसकी तरफ देखने को मिलेगा गाइस, ये आपको देखने को मिलेगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ। बस इतना सा ही याद रखना है, सिर्फ इतना सा ही आपको याद रखना है जो मैंने आपको बताया। तो रसिया की तरफ एक बिग डायोमीड आइलैंड हो गया और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ लिटिल डायोमीड आइलैंड हो गया। और यहां पर आप देखेंगे कि एक लाइन बनी हुई है और ये जो लाइन है ना, ये है इंटरनेशनल डेट लाइन, और इंटरनेशनल डेट लाइन ही जो है वो अलग-अलग तरह से मतलब क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। बस इतना याद रखना है।
नॉर्दर्न साइड में आपको आर्कटिक ओशियन देखने को मिलेगा और सदर्न साइड में आपको पैसिफिक ओशियन देखने को मिलेगा, राइट। ये भी आपको याद रखना है। दो आइलैंड के बारे में मैंने बता दिया, तो ये भी क्या बन रही है, एक इंटरनेशनल डेट लाइन है। और इंटरनेशनल डेट लाइन कैसी है, जिगजैग है, राइट, जिगजैग है। अब जिगजैग क्यों है, तो इसके लिए तो आपको मेरे को जो, मेरी geography क्लासेस देखनी पड़ेंगी। और आने वाले समय में मैं जैसे क्लास जैसे हो रही है ना, जैसे यहाँ पर, तो यहाँ पर भी एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है, राइट। सो डोंट वरी, उसके बारे में भी हम लोग बिल्कुल मतलब इसी कोर्स में चलने देंगे। तो ये मैंने आपको बताया। तो अभी तक हम लोगों ने अगर देखें तो एशिया के कई सारे पॉलिटिकल रीजन्स के बारे में बात करी, जिनमें से पहला जो है था वो था नॉर्थ एशिया, जिसमें हमने रसिया के बारे में बात करी। फिर हमने बात करी सेंट्रल एशिया के बारे में, जहां पर Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan and Tajikistan, ये सारी कंट्रीज आ गई। तो के यू टी कंट्रीज के बारे में हम लोगों ने डिस्कस करा। फिर आप देखेंगे हम लोगों ने वेस्टर्न एशिया के बारे में डिस्कस करा, राइट, जिसमें मिडिल ईस्ट से रिलेटेड सारी की सारी कंट्रीज, जैसे अरेबिया वाला रीजन हो गया, यमन वाला रीजन हो गया, मतलब नाम देख रहे हो, सऊदी अरब वाला रीजन हो गया, कतर वाला रीजन हो गया, तो ये जो अरेबियन पेनिनसुला वाला रीजन हो गया, ये आप देखेंगे मिडिल ईस्ट, या इसको हम नियर ईस्ट भी बोलते हैं, नियर ईस्ट। लेकिन अब नियर ईस्ट है तो एक फार ईस्ट भी है, तो फार ईस्ट में कौन कौन आ जाते हैं, वो आते हैं चाइना वाला रीजन, राइट। चाइना देखो मैप में जाके देखो, वो फार ईस्ट है, दूर है, चाइना को तो वैसे ही सब कुछ <laughs> दूर करना चाहते हैं, तो चाइना फार ईस्ट हो गया। फिर आप देखेंगे आसपास कोरिया और जापान वाला रीजन है, तो ये फार ईस्ट में आता है, या फिर हम बोल सकते हैं ईस्ट एशिया में बोलते हैं। फिर साउथ एशिया के बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस करा, जो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट का पार्ट है। फिर सबसे आखिरी में हम लोगों ने साउथ ईस्ट एशिया, जिसमें सारी की सारी आसियान कंट्रीज के बारे में भी बताया। और मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में ये भी बताया था कि आसियान कंट्रीज को कैसे याद करा जा सकता है। तो वो जो मैंने ट्रिक बताई थी लास्ट क्लास में, please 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 humble request है, अगर आपको इस क्लास को देख के मजा आया तो उसकी भी ट्रिक जो है आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। So that's all from my side guys. कल की क्लास में हम लोग इसके बारे में और डेप्थ में डिस्कस करेंगे। कल मैं फिर कुछ क्वेश्चंस लेकर आऊंगा। तो ये तमाम चीजें जो मैं बता सकता था कंट्री वाइज, इवन हर लोकेशन को मैंने जूम आउट करके हर छोटी छोटी चीज मतलब बताइए जो आपको जनरली देखने को नहीं मिलता है, वो हमने इस क्लास में डिस्कस करा है। और ये सीरीज जो है तकरीबन साठ सत्तर क्लास की सीरीज होने वाली है, पंद्रह से बीस मिनट की ये सीरीज रहेगी और रेगुलर बेसिस पे चलने वाली है, only and only for MP exams वाला। जितने भी स्टूडेंट्स जो इस बार प्रीलिम्स दे रहे हैं गाइस, इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा तो अमन नामदेव का नाम पलट दीजिएगा, लेकिन क्वेश्चन मुझे लगता है कि आएगा ही आएगा, क्योंकि mapping से रिलेटेड क्वेश्चन सिर्फ mp exams में ही नहीं, बिहार के एग्जाम हो, चाहे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड एग्जाम हो, चाहे यूपीएससी हो, सब जगह क्वेश्चंस आते ही आते हैं। So that's all from my side guys, bye bye, take care. कल फिर मिलते हैं इसी समय साढ़े नौ बजे के करीब, आपको ये सीरीज का एक और लेक्चर फिर मिलेगा under the next episode. Thank you guys, thank you, thank you.